नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब स्वस्थ होंगे। आज के इस सेशन में हम लोग बेसिक ऑफ organic chemistry पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग सबसे पहले कुछ बेसिक्स के बारे में जानेंगे, फिर Vital Force Theory और इसी में Tetravalency और Catenation प्रॉपर्टी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। बेसिक ऑफ organic chemistry जो यूनिट है या चैप्टर, इसके बारे में बात किया जाए तो यह अंडर ग्रेजुएट का पार्ट है, जो या तो सेमेस्टर वन या तो सेमेस्टर टू में हम लोग को पढ़ने को मिलता है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला है नेचुरल सोर्स। तो हम लोग को organic chemistry पढ़ने से पहले हम लोग को जानना पड़ेगा थोड़ा organic chemistry के बेसिक के बारे में कि यह कहाँ से आया और इसमें हम लोग क्या-क्या पढ़ना रहता है। तो पहला है नेचुरल सोर्स। तो कोई भी जो ऑर्गेनिक कंपाउंड बनता है तो वह या तो प्लांट से बनता है या फिर एनिमल से। वैसे अगर टोटल कंपाउंड की बात किया जाए तो कुछ प्लांट से बनता है, कुछ एनिमल से, और बाकी जो है मिनरल से बनता है। तो जो जो कंपाउंड प्लांट और एनिमल से मिलकर बनता है उसी को हम लोग कहते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड, और जो कंपाउंड मिनरल से बनता है उसे हम लोग इनऑर्गेनिक कंपाउंड कहते हैं, जिसको हम लोग इनऑर्गेनिक chemistry में हम लोग इसका डिटेल स्टडी करते हैं। तो हम लोग को बेसिक जो है यहाँ पे फोकस करना है। तो हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड के बारे में बोल सकते हैं कि the compounds of plant and animal are called organic compounds. अब अगला है, अब हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में कुछ जान लेते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का भी एक डेफिनेशन हुआ, compounds of plant and animal sources. Organic compounds को हम लोग एक और डेफिनेशन दे सकते हैं, द कंपाउंड्स ऑफ कार्बन, क्योंकि organic chemistry में जो है बेसिकली सबसे ज़्यादा जो है कार्बन का ही स्टडी किया जाता है, और जो कंपाउंड जो कार्बन से जितने भी कंपाउंड्स बनते हैं उसको हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कहते हैं। इसमें भी कुछ एक्सेप्शन है, जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, यह सब जो कार्बन के ही कंपाउंड हैं, लेकिन यह सब जो organic chemistry में नहीं आते। फिर इसमें कह सकते हैं हम लोग बाइकार्बोनेट और एक हाइड्रोजन साइनाइड। तो यह जो हो गया ऑर्गेनिक कंपाउंड का बेसिक जो डेफिनेशन हो गया उसके बारे में हम लोग समझ चुके हैं। अब हम लोग सेप इसी में एक पॉइंट है सेपरेट ब्रांच वाई। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड को जो है एक सेपरेट ब्रांच जो बनाने की आवश्यकता आवश्यकता क्यों पड़ी? तो इसका रीज़न है कि कार्बन जो है वह जो है बहुत सारे कंपाउंड बनाता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि because carbon can form a large number of compound. और कार्बन जो है या जो बहुत सारा कंपाउंड बनाता है, इसका जो है मेन रीजन दो रीजन है। पहला है Catenation और दूसरा Tetravalency. कार्बन के पास जो है यह दो गुण होते हैं, Catenation और Tetravalency, जिसके कारण जो यह बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है कंपाउंड बनाता है। और इसीलिए इसको स्टडी करने के लिए Chemistry में ही एक अलग ब्रांच दे दिया गया, जिसको हम लोग कहते हैं Organic chemistry. तो इन दोनों के बारे में हम लोग ये क्या क्या होता है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग इसका थोड़ा हिस्ट्री जान लेते हैं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड का शुरुआत कैसे हुआ। तो उसी में पहला आता है ऑर्गेनिक कंपाउंड से रिलेटेड में vital force theory. Vital force जिसको हम लोग अगर हिंदी में कहें तो इसका हो जाएगा जैविक शक्ति। तो इसके बारे में सबसे पहले जो है 1815 ईस्वी में बताया गया और बताने का काम किसने किया? बर्जेलियस ने। तो Vital Force Theory जो है बर्जेलियस ने दिया और उसका कहना था कि the organic compounds are formed in nature in presence of some vital force. यानी जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो हैं, जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो बनते हैं वह जो है नेचर में बन सकते हैं और that can not be created by human beings. तो बर्जेलियस का कहना था कि जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है वह जो है नेचुरल सोर्स से बन सकते हैं। नेचुरल सोर्स जैसे कि प्लांट और एनिमल के द्वारा। इसको जो है कोई भी मनुष्य जो है इसे बना नहीं सकता ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को। और इसके पीछे जो है एक Vital Force Theory यानी जैविक शक्ति कार्य करता है, जिसके तहत जो है यह ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का निर्माण करता है।
अब हिस्ट्री में ही अगर आगे चलें तो इसी में यह 1815 में जो है बर्जेलियस ने दिया कि जो कोई भी कंपाउंड जो है वह नेचर में ही बनेगा। लेकिन उसके कुछ साल बाद यानी 1828 ईस्वी में एक साइंटिस्ट रहते हैं वॉलर। वॉलर जो रहते हैं वह जैसे कि बर्जेलियस के द्वारा बताया तो गया कि यह जो है नेचर में बनता है, लेकिन साइंटिस्ट के द्वारा जो है स्टडी जो है चल रहा था कि ऑर्गेनिक कंपाउंड को हम लोग कैसे जो है बना सकते हैं लेबोरेटरी में। तो उसी में से एक साइंटिस्ट निकल कर आए वॉलर, और इन्होंने 1828 ईस्वी में जो है यूरिया, यूरिया का जो है निर्माण करके दिखा दिया लेबोरेटरी में। तो हम लोग कह सकते हैं कि पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड जो लेबोरेटरी में बना वह क्या था, यूरिया। और यूरिया इन्होंने बनाया तो इसका जो प्रोसेस क्या था, इन्होंने रिएक्टेंट क्या लिया था, तो जो किससे जो है क्या बना, तो इन्होंने जो है अमोनियम सल्फेट, अमोनियम सल्फेट को लिया और उसके साथ पोटेशियम साइनेट, तो इन्होंने जो है इन दोनों कंपाउंड को जो है लिया और इसको जो है हीट कर दिया। और हीट जब किया तो एक कंपाउंड बना, और कंपाउंड का नाम क्या था तो उस समय इन लोगों को पता नहीं चला, अननोन कंपाउंड। जो कंपाउंड बना वह क्या बना इन लोगों को कोई आइडिया नहीं था। लेकिन इसी में जो कुछ देर के बाद जो हीट करते ही गया तो उससे जो है आगे यूरिया निकल के आया। तो उसके बाद जो कंपाउंड निकला हुआ क्या था, यूरिया। तो इसमें रिएक्टेंट के रूप में अमोनियम सल्फेट और पोटेशियम साइनेट का यूज किया गया था। बाद में जब स्टडी किया गया तो इसका जो रिएक्शन जो है, इसका जो पूरा कंपाउंड के साथ रिएक्शन क्या क्या बना तो उसका इस प्रकार था, N H four whole two S O four, यह क्या है, अमोनियम सल्फेट। अमोनियम सल्फेट को जो है पोटेशियम साइनेट, पोटेशियम साइनेट के साथ जब रिएक्शन किया गया, यह क्या है, पोटेशियम साइनेट। और इसके साथ जब रिएक्शन किया गया तो एक कंपाउंड बना N H four C N O, जिसको हम लोग कहते हैं अमोनियम साइनेट। तो उस समय जो अननोन कंपाउंड बना था वह क्या था, अमोनियम साइनेट। और इसके साथ बना था K two S O four, जिसको हम लोग कहते हैं पोटेशियम सल्फेट। तो जो अननोन कंपाउंड बना हुआ यहाँ पे क्या बना था, अमोनियम साइनेट। और उसके बाद जब अमोनियम साइनेट यानी N H four C N O, N H four C N O, यह क्या है, अमोनियम सल्फेट। जब अमोनियम सल्फेट को जब फिर से हीट किया गया तो यह आगे चल के क्या कंपाउंड बनाता है, यूरिया। और यूरिया का जो है यहाँ पे पूरा स्ट्रक्चर फॉर्मूला इस प्रकार था, इस प्रकार से यहाँ पे सिंगल नाइट्रोजन है, तो दो एन एच टू ग्रुप जो है यहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप में जो है यहाँ पे जुड़ा हुआ था। तो इसी को हम लोग क्या कहें, यूरिया। तो यूरिया का फॉर्मूला क्या हो गया, N H two C O N H two. तो इस प्रकार जो है पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड जो लेबोरेटरी में बना वह क्या था, यूरिया। अब हम लोग इसी में हम लोग को कुछ टर्म पढ़ना पड़ेगा बेसिक, तो उसके लिए एक स्लाइड ऐड करते हैं। तो इसमें से आगे हम लोग को समझने के लिए दो टर्म समझना पड़ेगा। पहला है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, और दूसरा है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो इन दोनों को हम लोग को समझना पड़ेगा ताकि जो हम लोग को आगे जो पढ़ने में organic chemistry सुविधा हो। तो हम लोग एक एटम ले लेते हैं ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, एट। इसका हम लोग अगर कॉन्फ़िगरेशन करें तो क्या हो जाएगा, यह one S two, two S two, two P four. तो इसमें जो है अगर हम लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन लें तो यहाँ पे एस ऑर्बिटल और ये पी ऑर्बिटल हो गया। तो एस में यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन फिल है और यहाँ पे पी ऑर्बिटल, पी ऑर्बिटल चार। इसमें भरा किस तरह जाता है, पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ, दूसरा, तीसरा, उसके बाद जो है पहले सिंगली फील्ड जो है हाफ फील्ड कर लिया जाता है, उसके बाद जो है फुल फील्ड किया जाता है। तो यहाँ पे जो है चौथा इलेक्ट्रॉन आएगा। तो यह जो इलेक्ट्रॉन जो हो गया तो इसी को हम लोग कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। जो लास्ट सबसेल में जो इलेक्ट्रॉन घुसता है उसको जो हम लोग क्या कहते हैं, इसको वैलेंस इलेक्ट्रॉन। लेकिन इसी में जब कुछ एनर्जी डाला जाता है तब जो है यह एक्साइटेड स्टेट में जाता है। तो एक्साइटेड स्टेट में इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। बेसिकली क्या होता है कि यहाँ जो है, यहाँ जो चार इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ एस एस में जो था यह जो शिफ्ट होके यहाँ चल जाता है। तो इस प्रकार इसका जो है एक्साइटेड स्टेट मिलता है। अब हम लोग लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या किसको कहते हैं, तो यहाँ पे जो यह जो दो सिंगल जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दिख रहा है तो यह जो है कोवलेंट बॉन्ड बनाता है। और यहाँ पे जो यह जो डबल इलेक्ट्रॉन जो एक साथ जो रह गया यह जो है लोन पेयर बनाने में काम आता है। जैसे कि अगर हम लोग वाटर मॉलिक्यूल का अगर देखें स्ट्रक्चर तो इसमें याद होगा कि यहाँ पे जो है दो लोन पेयर रहता है। यह जो दो डॉट है यह क्या है, यह है लोन पेयर। तो लोन पेयर का निर्माण किस तरह होता है, तो ऑक्सीजन का वेल, वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कितना होता है, two S two two P six. तो इसी में से जो है यह दो जो है मिलके क्या बना लेते हैं, कोवलेंट बॉन्ड, हाइड्रोजन से यहाँ पे बॉन्डिंग बना लेते हैं। लेकिन यहाँ जो यहाँ डबल फील्ड जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, एक यहाँ एस में और यहाँ टू पी में, तो यह दोनों जो इलेक्ट्रॉन है जो पेयर में है यह जो है लोन पेयर के रूप में यहाँ पे आ जाते हैं। और वैसे भी पता होगा कि ऑक्सीजन का जो है आठ जो वैलेंसी होता है, यानी कोई भी एटम जो है वह जो अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहता है, ऑक्टेट, तो उसी में से एक इलेक्ट्रॉन के साथ यहाँ हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग बनाता है और एक इलेक्ट्रॉन के साथ यहाँ हाइड्रोजन के साथ, यानी दो इधर हो गया और चार यहाँ पे। तो इसमें जो यहाँ पे टोटल एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे यूज होता है, तो यहाँ दो दो चार हो गया और यहाँ पे लोन पेयर में यहाँ दो दो चार, यानी टोटल हो गया आठ। तो यहाँ से जो है ऑक्सीजन जो यहाँ पे स्टेबल हो जाता है। अब हम लोग इसमें हम लोग को एक और पॉइंट पढ़ना पड़ेगा और वह पॉइंट है जिससे कि कोई भी कंपाउंड होता है तो उसका नेमिंग लिखा जाता है। तो इससे कि कोई भी कंपाउंड हम लोग एक कंपाउंड ले लेते हैं समझने के लिए इथेन, तो इथेन तो इसका जो है बहुत सारा जो टर्म इसके लिए यूज होता है, जिससे कि मॉलिक्यूलर फार्मूला, कोई भी कंपाउंड है तो उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है। तो इथेन का अगर बात करें तो इसका जो है मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C two H six, C two H six. तो इसमें हम लोग क्या दर्शाते हैं, तो हम लोग इसमें दर्शाते हैं actual number of atom, atom in one molecule. तो इसका जो इथेन का जो एक मॉलिक्यूल होगा उसमें कितने एटम जो प्रेजेंट है उसको हम लोग दर्शाते हैं। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं actual number of atoms in one molecule. तो एक मॉलिक्यूल जो है कोई भी कंपाउंड का, तो उसमें जो है कितना सारा एटम जो इन्वॉल्व रहता है उसको हम लोग कहते हैं, उसको अगर हम लोग लिखें तो उसको हम लोग कहते हैं मॉलिक्यूलर फार्मूला। इसी में दूसरा आता है इंपेरिकल फार्मूला। यह सब बेसिक टर्म है, इस यह सबको जो है हमेशा ध्यान में रखना। इंपेरिकल फार्मूला क्या होता है, अगर कोई पूछते इथेन का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है तो हम लोग कहेंगे सी टू एच सिक्स, और अगर इंपेरिकल फार्मूला पूछे तो इंपेरिकल फार्मूला में हम लोग लिखते हैं सी एच थ्री। अब यह कैसे आया, तो इसको हम लोग कहते हैं ratio of actual number of one molecule. तो एक मॉलिक्यूल में जो एटम होते हैं उसका जो रेशियो जो है किस प्रकार होता है उसको दर्शाते हैं। जैसे कि यहाँ कार्बन और हाइड्रोजन का अगर निकालें रेशियो हम लोग, तो कार्बन यहाँ पे कितना है दो और हाइड्रोजन छः, तो इसका कितना वन बाई थ्री आया। तो हम लोग कार्बन जो है सिंगल लिखेंगे डायरेक्ट और हाइड्रोजन थ्री, तो यहीं से आ गया सी एच थ्री, कार्बन यहाँ वन है और हाइड्रोजन थ्री। तो इंपेरिकल फार्मूला में क्या लिखा जाता है, रेशियो ऑफ कोई भी जो मॉलिक्यूल है उसमें जो है एटम जो प्रेजेंट रहता है उसका जो है रेशियो लिखा जाता है। अब अगला आता है स्ट्रक्चरल फार्मूला। स्ट्रक्चरल फार्मूला क्या होता है, तो इसको हम लोग कह सकते हैं formula showing the bonds present in a molecule. तो कोई भी जो कंपाउंड है, जैसे कि हम लोग इथेन लिए, तो इथेन का जो यह जो कंपाउंड है तो इसमें जो है बॉन्डिंग जो किस प्रकार से हुआ उन सबको जो दर्शाता है उसे हम लोग स्ट्रक्चरल फार्मूला कहते हैं। तो इसका जो अगर हम लोग इसका स्ट्रक्चर फार्मूला लिखें तो कुछ इस प्रकार होगा। इसमें जो है सारा बॉन्ड जो है दर्शाया रहता है कि जो है किस प्रकार से इसका जो बॉन्ड बना हुआ। तो इस प्रकार हम लोग देख सकते हैं कि सी टू एच सिक्स का जो स्ट्रक्चर फार्मूला है कुछ इस प्रकार होगा, जिसमें जो है कार्बन कार्बन से सिंगल बॉन्ड के थ्रू जुड़ा होता है और हर एक कार्बन एटम पर जो है तीन हाइड्रोजन एटम जो है सिंगली बॉन्डेड के थ्रू जो है इसमें जुड़ा हुआ रहता है।
अब हम लोग आते हैं मेन टॉपिक पर वापस। मेन टॉपिक में हम लोग कार्बन का देखें कि उसका जो टोटल दो प्रॉपर्टी होता है, एक Tetravalency और एक Catenation प्रॉपर्टी, जिसके चलते जो कार्बन बहुत सारा कंपाउंड बनाता है और जिसके लिए कार्बन के लिए एक अलग ब्रांच बनाना पड़ा Organic chemistry. अब हम लोग Tetravalency क्या होता है, तो Tetravalency का अगर डेफिनेशन की बात करें तो Tetravalency होता है the property of an element to form four bonds is known as tetravalency. यानी कोई भी कंपाउंड है, मान लीजिए वह कंपाउंड ए है और वह अगर चार बॉन्ड बना रहा है तो कोई भी कंपाउंड का जो चार बॉन्ड बनाने का जो क्षमता रहता है उसी को हम लोग कहते हैं Tetravalency. टेट्रा मतलब होता है फोर और वैलेंसी मतलब होता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो जिस भी एटम के पास जो है चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन रहता है तो वह जो टोटल चार बॉन्ड का जो है निर्माण कर सकता है। तो वह जब चार बॉन्ड का निर्माण करता है तो वह चार अलग अलग एटम से या फिर सेम एटम से भी वह जुड़ सकता है। तो कोई भी एटम जब चार बॉन्ड बनाने का जब क्षमता रखता है तो उसी को हम लोग कहते हैं Tetravalency. जैसे कि हम लोग एग्जांपल में ले से कार्बन का हम लोग जानते हैं कि कार्बन का सबसे छोटा कंपाउंड क्या होता है, मीथेन, और मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर। तो सी एच फोर इसमें भी देख रहे हैं कि कार्बन जो है टोटल चार बॉन्ड जो आसानी से बना ले रहा है। तो यह प्रॉपर्टी जो कार्बन के पास जो है यूनिक है। और भी एटम में है जैसे कि सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, यह सब के पास भी है, लेकिन यह सब के पास उतना ज़्यादा टेंडेंसी नहीं है जितना यह कार्बन बना सकता है। तो यह है Tetravalency का डिफिनेशन। अब हम लोग इस प्रॉपर्टी को थोड़ा जो है डिफाइन कर लेते हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं this property of carbon can be explained with the help of excited state of carbon. अभी हम लोग ग्राउंड स्टेट और एक्साइटेड स्टेट के बारे में पढ़े थे ऑक्सीजन का, तो इसी का हम लोग अब कार्बन का देखेंगे तो हम लोग को समझ आएगा कि कार्बन जो है किस प्रकार जो है चार बॉन्ड आसानी से बना लेता है। तो हम लोग अब कार्बन का लेते हैं, इसका एटॉमिक नंबर सिक्स होता है। अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा जाए तो हो जाएगा यह one S two, two S two, two P two. अब इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बात किया जाए तो इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो जाएगा टू एस टू और टू पी सिक्स। जो लास्ट सबसेल में जो है इलेक्ट्रॉन आता है उसी को हम लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। अब एस और पी का हम लोग जो यहाँ पे हम लोग बॉक्स बना लेते हैं। तो एस में जो टोटल कितना है, दो इलेक्ट्रॉन, और पी में कितना, तो पी में टोटल जो तीन सबसेल होता है और तीन यहाँ पे सॉरी यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन होगा। तो इसमें हम लोग दो इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे तो यहाँ पहला और ये दूसरा। तो यह जो है किसमें है, ग्राउंड स्टेट में यानी नॉर्मल स्टेट में। ग्राउंड फ्लोर मतलब क्या होता है, सबसे नीचे का फ्लोर यानी जो है नॉर्मल में। अब जो है एक्साइटेड स्टेट में, एक्साइटेड स्टेट में हम लोग कार्बन का देखते हैं। तो एक्साइटेड स्टेट में जब इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन जब हम लोग देखेंगे तो यह कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। जब इसमें एनर्जी दिया जाएगा तो यह कुछ जब बॉन्ड बनाता है तो इस तरह से। तो, तो इसमें क्या होता है कि यहाँ पे जो दो इलेक्ट्रॉन रहता है या जो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन जो निकल के जो यहाँ पे पी सबसेल में चल जाता है। तो यहाँ इस प्रकार से यहाँ पे टोटल चार जो है सिंग चार जो है सिंगल इलेक्ट्रॉन फील्ड जो यहाँ पे आ जाता है। और यही चारों जो सिंगल इलेक्ट्रॉन है तो इस हम लोग पहले पढ़ें कि यही जो सिंगल इलेक्ट्रॉन रहता है यही सब आगे चल के जो क्या कोवेलेंट बॉन्ड का निर्माण करता है। तो यहाँ से जो है कोवेलेंट बॉन्ड जो है बना लेता है। तो इसी के चलते जो है कार्बन के पास जो है स्पेसिफिक जो है रहता है कि वह जो है चार जो है बॉन्ड बना सकता है। और इसी प्रॉपर्टी को हम लोग क्या कहते हैं, Tetravalency. अब हम लोग का नेक्स्ट प्रॉपर्टी है Catenation. Catenation प्रॉपर्टी क्या होता है? तो the self linking property that is the formation of chain is known as catenation. Catenation क्या होता है कि कोई भी एटम है और वह जो सेल्फ लिंकिंग यानी अपने आप से जोड़ने का जो है जो है उसके पास क्षमता होता है। तो इस प्रकार जो है कार्बन के पास चार होता है और चारों जो है फिर इसी तरह जो है यह जो है इन्फिनाइट तक जो है या जो इसी तरह जो है लिंक होने का जो है या जो क्षमता रखता है, यानी अपने का जो है अपने एटम से ही जो है जुड़ने का जो क्षमता जो रहता है उसी को हम लोग Catenation कहते हैं। यानी the self linking property that is the formation of chain, यानी जो एक चेन का निर्माण करता है। और इसी के चलते जो है कार्बन जो है बहुत जो है बड़ा से बड़ा कंपाउंड भी बना लेता है। अगर कंपाउंड की बात करें तो यह जो है जैसे कि साइक्लोहेक्सेन है, बेंजीन है, तो यह सब जो है छः छः कार्बन का जो है इसमें रहता है। लेकिन इसी तरह जो है यह जो है इसी तरह बढ़ते बढ़ते जो है यह जो काफ़ी जो है बल्कि जो है कंपाउंड का भी जो निर्माण कर लेता है। अब जो कार्बन के बारे में बात करें, Catenation प्रॉपर्टी हो गया। अब carbon can form various type of chain, जैसे कि जब जुड़ जुड़ के जो है जो है बहुत लंबा चेन बना लेता है तो चेन जो है उसमें भी जो है बहुत प्रकार का हो जाता है। तो अब चेन का जो है क्लासिफिकेशन देखेंगे कि किस किस टाइप का जो है चेन बनता है। तो उसी में पहला है on the basis of bond. तो जो कार्बन जो बॉन्ड बनाता है अगर उसके आधार पर हम लोग देखें तो यह किस किस प्रकार का बनाता है। तो इसमें पहला आता है सैचुरेटेड। सैचुरेटेड में जो है, सैचुरेटेड को हम लोग याद रख सकते हैं ओनली सिंगल बॉन्ड। तो वैसा चेन जिसमें जो है सिर्फ सिंगल बॉन्ड आए तो उसी को हम लोग कहते हैं सैचुरेटेड, सैचुरेटेड चेन। और दूसरा आता है अनसैचुरेटेड। तो अनसैचुरेटेड में क्या आ जाएगा, सैचुरेटेड में है सिंगल बॉन्ड, तो अनसैचुरेटेड में आ जाएगा डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, और यहाँ पे सिर्फ सिंगल बॉन्ड। अब जो है यहाँ से सैचुरेटेड में भी जो है दो टाइप आ जाता है, एक ओपन चेन और एक क्लोज चेन। इसको हम लोग आगे समझते हैं। तो यह जो है यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि जो सैचुरेटेड चेन जो बनता है उसमें सिर्फ सिंगल बॉन्ड होता है और अनसैचुरेटेड में जो है डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड होता है। अब हम लोग इसको अरेंजमेंट के आधार पर देखते हैं। तो इसी में जो है अरेंजमेंट, जैसे कि जो चेन था, चेन का अरेंजमेंट किस प्रकार से होगा कि हो सकता है कि चेन इसी तरह सीधा जो है यह बढ़ते जा रहा है, या फिर हो सकता है कि कार्बन जो है धीरे धीरे जाके जो है एक साइकिल में जो है जाकर बंध जा रहा हो। तो अरेंजमेंट के आधार पर भी जो है इसका जो है चेन का जो है क्लासिफिकेशन किया गया। तो उसी में आता है पहला ओपन चेन और दूसरा क्लोज चेन। तो इन दोनों को हम लोग समझते हैं। तो ओपन चेन भी जो है दो प्रकार का होता है यहाँ से। पहला होमोसाइक्लिक, सॉरी यह जो है यहाँ पे क्लोज चेन कर लेते हैं और यहाँ पे ओपन चेन कर लेते हैं, क्योंकि जो क्लोज चेन का जो क्लासिफिकेशन आता है उसमें आता है होमोसाइक्लिक और हेट्रोसाइक्लिक। और ओपन चेन में जो है इसमें भी दो टाइप आता है, एक स्ट्रेट और एक ब्रांच्ड। अब हम लोग इन दोनों को समझते हैं। तो पहले जो ओपन चेन है, ओपन चेन जिसमें जो कार्बन का जो कंपाउंड जो रहता है वह खुला हुआ रहता है, यानी पैक नहीं रहता है। यानी जो यहाँ पे जो एग्जांपल दिया गया है इस प्रकार से रहता है ओपन चेन। और ओपन में जब स्ट्रेट चेन है तो यह जो है इसी प्रकार होगा कि कार्बन जो है सिर्फ सीधा जो है जो है लिंक करते जाएगा कार्बन के साथ और जो यह जो चेन बना देगा। ब्रांच की बात करें तो ब्रांच में जो है जैसे कि कार्बन जो है इस तरह सीधा बना रहा है और इसमें जो है कोई जो शाखा यानी ब्रांच की तरह जो है इसमें जो है निकला हुआ कार्बन रह सकता है। तो यह जो मेन चेन हो गया और मेन चेन में जो है जो एक्स्ट्रा जो निकला हुआ है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ब्रांच।
तो ब्रांच चेन जो है इस प्रकार से हो गया। अब जो है यहाँ पे क्लोज चेन में आते हैं, तो क्लोज चेन जिसमें जो है कार्बन जो है पैक हो जाए, यानी एक सर्कल के जैसा बना ले या फिर क्वाड्रेटल के या फिर कोई जो है हेक्सागोनल के तरह, यानी जो वह जो है ओपन जो है जो खुला था वह जो हो सकता है कि घूम के जो जो है एक साथ जो मिलकर बना दे। तो इसमें भी जो है दो टाइप आता है, होमोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक में है कि कार्बन जो है सिर्फ कार्बन के साथ बॉन्ड बना के जो है एक साइकिल बना ले, जैसे कि यहाँ पे एक साइकिल के तरह जो है एक कंप्लीट जो है साइकिल बन चुका है और इसमें सिर्फ जो है कार्बन के एटम्स जो है इसमें इन्वॉल्व है। तो इसमें होमोसाइक्लिक यानी सेम टाइप का जो एटम जो है इसमें इन्वॉल्व है। दूसरा है हेट्रोसाइक्लिक। कभी-कभी होता है कि कार्बन का जो कंपाउंड होता है वह किसी दूसरे एटम से भी जो जब बॉन्ड बनाता है दूसरे एटम से, तब जो इसमें कोई एटम जो एक या एक से ज़्यादा जो डिफरेंट आ जाता है, तो उसी को हम लोग कहते हैं हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड। अब हम लोग को जो है इसमें हम लोग को कुछ जो है बेसिक्स जानना पड़ेगा, जैसे कि अगर एक कंपाउंड है या तो इसको बताना है कि यह जो है यह ब्रांच कार्बन है या फिर स्ट्रेट कार्बन चेन है। दूसरा है, दूसरा जो है यह कंपाउंड है, यह भी बताना है कि यह जो स्ट्रेट चेन है या फिर ब्रांच, ब्रांच्ड है। अगला है और एक और है लास्ट, लास्ट ये, तो इसमें जो बताना है कि कौन कौन सा जो है स्ट्रेट चेन है और कौन कौन सा ब्रांच चेन है। तो इसमें जो है हम लोग अगर देखेंगे तो देखने में तो लग रहा है कि यह जो है मेन कार्बन चेन है और यह ब्रांच है, लेकिन ऐसा जो है नहीं है। इसको जो है अगर हम लोग सीधा करके अगर इधर लिख दें इधर, तो यह भी जो है एक स्ट्रेट चेन हो जाएगा। तो यह जो है ब्रांच कार्बन जो है नहीं है, तो यह क्या हो जाएगा, स्ट्रेट चेन। अब इसमें देखेंगे तो इसमें जो यह जो है स्ट्रेट चेन हो गया और इसमें जो यह ब्रांच, इसको अगर हम लोग सीधा करने की भी कोशिश करें तो यहाँ पे जो है यह नहीं आ पाएगा, तो यह हो जाएगा ब्रांच कार्बन। इसी तरह इसमें देखें तो इसमें भी जो है स्ट्रक्चर को जो है बिगाड़ दिया गया, सिर्फ यह जो है नॉर्मल जो है यह सीधा चेन जो है यह बना रहा है, तो यह जो क्या स्ट्रेट चेन, और यहाँ पे जो यह जो है ये ब्रांच, इसमें जो दो कार्बन जो है एक्स्ट्रा जुड़ा हुआ नहीं, यह जो है यह ब्रांच कार्बन चेन है।
अब हम लोग को एक और बेसिक पढ़ना है, जैसे कि कुछ टर्म जो है डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव में आ जाता है। Minimum number of carbon to form, पहला क्लोज चेन। ऑब्जेक्टिव में आ जाएगा कि मिनिमम नंबर ऑफ कार्बन बताएँ जो क्लोज चेन बनाने में आवश्यकता हो, तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री। तो कम से कम जो है तीन कार्बन एटम चाहिए एक चेन बनाने के लिए, क्योंकि अगर हम लोग दो लेंगे तो यह जो क्लोज चेन जो है यह नहीं बन रहा है। तो क्लोज चेन बनाने के लिए मिनिमम जो हम लोग को तीन कार्बन एटम का जरूरत पड़ता है। दूसरा है ब्रांच। ब्रांच चेन बनाने के लिए जो मिनिमम नंबर ऑफ कार्बन का जरूरत कितना पड़ता है, चार। तो अगर हम लोग देखें तीन कार्बन में तो तीन कार्बन यह नॉर्मल बना, और अगर हम लोग चार ले लें तो जो है ब्रांच कार्बन बना सकते हैं। अगर कार्बन को हम लोग यहाँ जोड़ें तो, अगर हम लोग कार्बन को यहाँ जोड़ देंगे तो वह जो फिर स्ट्रेट चेन बन जाएगा। तो मिनिमम जो है ब्रांच चेन बनाने के लिए जो कार्बन एटम का जो आवश्यकता पड़ता है वह जो है टोटल चार। अब हम लोग को पढ़ना है टाइप्स ऑफ कार्बन और हाइड्रोजन। तो कोई भी कंपाउंड जो बना होता है उसमें कार्बन जो है किस टाइप का जो है जुड़ा हुआ है या फिर हाइड्रोजन किस टाइप का जुड़ा हुआ है, उसके बारे में हम लोग को थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आगे चल के कहीं यूज होगा one degree carbon, two degree carbon, three degree carbon या फिर two degree hydrogen, three degree hydrogen. तो इस प्रकार जो वर्ड यूज होगा तो वहाँ पे समझ नहीं आएगा कि यह जो है क्या है। तो टाइप्स ऑफ कार्बन या हाइड्रोजन, तो इसमें पहला आता है प्राइमरी, जिसको हम लोग वन डिग्री भी कहते हैं। तो अगर कोई कार्बन का जो है, अगर कोई कार्बन जो है एक कार्बन एटम से जुड़ा रहे तो उसको हम लोग कहते हैं वन डिग्री। दूसरा है सेकेंडरी, यानी कोई भी कार्बन एटम जब दो कार्बन एटम से जुड़ा हो तो हम लोग क्या कहेंगे, सेकेंडरी। और जब तीन कार्बन एटम से जब एक कार्बन जुड़ा हुआ हो तो इसको हम लोग कहते हैं टर्शियरी, थ्री डिग्री। और एक आता है लास्ट क्वाटरनरी, यहाँ पे नाम लिख दे रहे हैं, यह है टर्शियरी यानी थ्री डिग्री, और यह है क्वाटरनरी यानी 4 डिग्री। तो इसमें हम लोग को कार्बन जो है, जैसे कि यह भी कार्बन है, यह भी कार्बन है, तो इसमें कंफ्यूजन होगा कि यह जो किस कार्बन के बारे में बताया जा रहा है। तो अगर हम लोग इस कार्बन के बारे में बात करें तो इसके साथ भी जो है सिर्फ एक कार्बन जुड़ा हुआ है, यानी यह भी जो है 1 डिग्री कार्बन है और यह भी जो है यहाँ पे 1 डिग्री कार्बन है। अब हम लोग यहाँ आए सेकेंडरी में, तो इसमें अगर हम लोग इस कार्बन का बात किया जाए तो यह जो है टोटल एक और एक दो, दो कार्बन से जुड़ा है, तो यह जो है 2 डिग्री कार्बन एटम हो गया। लेकिन इसी में अगर हम लोग इस कार्बन के बारे में या फिर इस कार्बन के बारे में अगर हम लोग स्टडी करेंगे तो पाएंगे कि यह जो दोनों जो है एक प्राइमरी जो है कार्बन एटम है। तो जो कार्बन पर डिपेंड करता है कि वह जो है कि कितने जो है कार्बन एटम से जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे यह कार्बन जो है यह जो है 2 डिग्री है क्योंकि यह 2 कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है। इसी तरह यहाँ पे यह जो कार्बन एटम है यह 3 डिग्री कार्बन एटम है, लेकिन यह तीनों जो है यह प्राइमरी कार्बन एटम है। और यहाँ पे जो यह कार्बन है यह जो है क्वाटरनरी कार्बन एटम है। तो कॉन्सेप्ट जो है क्लियर यहाँ से कार्बन का जो है यहाँ पे टाइप ऑफ कार्बन जो है यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग बात करेंगे कि हाइड्रोजन किस प्रकार से होगा। तो हाइड्रोजन का कॉन्सेप्ट जो है, हाइड्रोजन का कॉन्सेप्ट कुछ अलग नहीं है। हाइड्रोजन का कॉन्सेप्ट जो है, जैसे कि कोई कंपाउंड है और इसमें यहाँ पे एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, तो हाइड्रोजन के बारे में अगर पूछे तो हाइड्रोजन भी वही 4 प्रकार का होता है, 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री और 4 डिग्री, यानी प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी। तो हाइड्रोजन का क्लासिफिकेशन जब किया गया तो इसमें बताया गया कि हाइड्रोजन जो है उसी डिग्री का होगा जिस कार्बन से वह जुड़ा होगा उसके जैसा, यानी यह जो कार्बन जो है इसका जो डिग्री जो है हम लोग को पता करने के लिए यह हाइड्रोजन पर डिपेंड नहीं करेगा, बल्कि यह हाइड्रोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है उस पर जो है यह डिपेंड करेगा। तो यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि हाइड्रोजन एटम है तो इससे तो यहाँ से हम लोग को इसका डिग्री नहीं पता चलेगा। तो यह किस कार्बन से जुड़ा हुआ है, इस कार्बन से। तो इसका जब हम लोग डिग्री निकालेंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं कि यह एक कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है, तो यह कितना हो जाएगा 1 डिग्री, यानी 1 डिग्री हाइड्रोजन इसको हम लोग कहेंगे। यानी हाइड्रोजन जो है जिस कार्बन एटम से जुड़ा होगा और वह कार्बन एटम जिस डिग्री का होगा उतना ही जो है हाइड्रोजन का भी जो डिग्री रहेगा। यानी अगर हाइड्रोजन प्राइमरी कार्बन एटम से जुड़ा है तो हाइड्रोजन भी जो है प्राइमरी हाइड्रोजन हो जाएगा, और अगर वह सेकेंडरी कार्बन एटम से जुड़ा हुआ है तो हाइड्रोजन भी सेकेंडरी हाइड्रोजन कहलाएगा। जैसे कि कार्बन है और यहाँ पे हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, तो यह हाइड्रोजन जो है यह सेकेंडरी जो है हाइड्रोजन एटम हो जाएगा। इसी तरह जब तीन कार्बन एटम से जुड़े कार्बन के साथ हाइड्रोजन जुड़ा हो तो यह जो है थ्री डिग्री यानी टर्शियरी हाइड्रोजन एटम हो जाएगा। हाइड्रोजन जो है यहाँ पे क्वाटरनरी जो है नहीं होता। हाइड्रोजन का सिर्फ तीन टाइप होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी। अब हम लोग इसमें कुछ और बेसिक बचा हुआ है उसको हम लोग ऐड कर लेते हैं। अब हम लोग को है to decide position of branch, यह बेसिकली नोमेनक्लेचर का पार्ट है जिसको आप लोग जो है पहले भी जो है इलेवन में पढ़ चुके होंगे। तो कोई भी कंपाउंड में जो है ब्रांच का जो पोजीशन जो किस प्रकार निर्धारित किया जाता है, तो इसका दो तीन रूल है। पहला, जैसे कि यह कार्बन है, इसमें यहाँ पे मान लीजिए ब्रांच है, तो इसका अगर हम लोग इसमें हम लोग एक हटा देते हैं। अब हम लोग देखते हैं इसमें इसका जो कार्बन जो का जो ब्रांच जो है किस प्रकार से डिसाइड करेंगे। तो कार्बन का पहले हम लोग मेन चेन छांटते हैं, तो मेन चेन इसका यह हो गया जिसको हम लोग पेरेंट चेन भी कहते हैं। तो इसमें हम लोग अब नंबरिंग करेंगे, तो नंबरिंग करेंगे तो अगर हम लोग इधर से करें तो वन टू थ्री, तो यह थ्री पोजीशन पे ब्रांच आएगा। लेकिन इधर से जब हम लोग नंबरिंग करेंगे तो यह जो है वन टू यानी यह जो है सेकेंड पोजीशन पे आएगा। तो हम लोग नंबरिंग का जो रूल जो है नोमेनक्लेचर का, I U P S C nomenclature का जो रूल है उसके तहत बताया गया कि नेमिंग हम लोग उधर से करेंगे जिधर से ब्रांच नज़दीक हो, तो हम लोग का नंबरिंग जो इधर से जाएगा वन टू थ्री फोर। तो इस जो ब्रांच है इसमें जो यह जो कार्बन है इसका ब्रांच जो है यह जो है सेकंड पोजीशन पे है। तो इसी तरह जो है हम लोग इसका पोजीशन जो है निकालते हैं। तो यह हो गया कुछ बेसिक चीज़। कुछ और हम लोग ऐड करते हैं। अब हम लोग को एक टेबल पढ़ना है इसी में, इसको हम लोग समझते हैं। यह जो ऑब्जेक्टिव में जो है काफ़ी जो है हम लोग को काम देगा। नंबर ऑफ कार्बन और यहाँ पे types of chain, इसी में जो है स्ट्रेट आ जाएगा और ब्रांच्ड भी आ जाएगा।
तो यह टेबल जो हम लोग को ध्यान में रखना। तो नंबर ऑफ कार्बन, अगर तीन कार्बन एटम है तो चेन का टाइप क्या होगा, तो वह स्ट्रेट चेन, कितना स्ट्रेट चेन बनाएगा, एक, और ब्रांच चेन जीरो, क्योंकि अभी हम लोग पढ़ें कि ब्रांच कार्बन बनाने के लिए टोटल जो हम लोग को चार कार्बन एटम का जरूरत पड़ता है मिनिमम। अगर चार कार्बन है तो क्या स्ट्रेट चेन बन सकता है? हाँ, कितना, एक, और ब्रांच चेन एक, क्योंकि जब कार चार कार्बन एटम होगा तो यह जो है आराम से जो है यहाँ से ब्रांच जो है एक बना सकता है। यही अगर कार्बन अगर पाँच एटम हो जाए तो यह जो है स्ट्रेट चेन भी बनाएगा और ब्रांच भी जो है दो बना सकता है मैक्सिमम। मैक्सिमम जो यह जो दो ब्रांच जो है बना सकता है। अगर हम लोग यहाँ जोड़ दें तो यह पेरेंट चेन हो जाएगा और इसमें एक ब्रांच यह हो जाएगा, एक ब्रांच एक। जब छः रहा तो यह एक और यह चार। तो इस प्रकार से जो है यह जो है ऑब्जेक्टिव में जो हम लोग यहाँ से हम लोग आसानी से डील कर सकते हैं। तो यह जो था आज का सेशन था। तो आज के सेशन में हम लोग क्या-क्या पढ़े एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। तो हम लोग सबसे पहले जो है organic chemistry का, organic chemistry का हम लोग सोर्स के बारे में पढ़े। सोर्स क्या-क्या था, प्लांट और एनिमल। ऑर्गेनिक कंपाउंड का फिर डेफिनेशन पढ़े हम लोग। उसके बाद सेपरेट ब्रांच organic chemistry को क्यों बनाया गया इसके बारे में पढ़ें। फिर हम लोग Vital Force Theory पढ़ें। फिर हम लोग यूरिया का प्रिपरेशन पढ़ें। फिर हम लोग Catenation प्रॉपर्टी पढ़ें और एक Tetravalency प्रॉपर्टी पढ़ें। और Tetravalency से रिलेटेड जितने भी जो है चेन का जो क्लासिफिकेशन था, चेन का जो क्लासिफिकेशन था उसके बारे में हम लोग पढ़ें। तो उम्मीद करते हैं जो आज का जो सेशन है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। और यह जो है बेसिक ऑफ organic chemistry का यह फर्स्ट पार्ट था जिसमें हम लोग बेसिक पढ़े। सेकेंड पार्ट में जो हम लोग नोमेनक्लेचर जो है इसका नोमेनक्लेचर जो है थोड़ा हम लोग शॉर्ट में देखेंगे क्योंकि आप लोग सब क्लास इलेवन में पढ़ चुके होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसे ही वीडियो जो आप लोग को मिलती रहेगी। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.